तो जैसे कि आप लोग अभी देख सकते हैं मेरा आइफोन है जो 13.5.1 पर रन कर रहा है और मैंने यह अपडेट कर लिया बिना वाइफाइड कर सकते हैं अपने फोन के डेटा से आज मैं आपको यह बताने वाला हूं तो मेक शूर आप यह वीडियो पूरा देखें और चैनल पर पहली बार आ रहे हो तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लेना कुछ भी कोशन आप नीचे कमेंट बॉक्स में पोच सकते हैं मैं आपके यह रिप्लाइ में पर कर दूंगा आपको अपडेट का साइज वह 75.2 MP और यह फोटो फोटो फोटे इफरेंट हो सकता है मेरे पास भी आइफोन 10 आर है तो इसके अंदर यह साइज है वह सकता आपके फोन में ज्यादा हो या कम अबी का भी हो सकता है इसके अंदर हमें क्या नाया देखने को मिलते हैं इसके बार में बात कर लेते हैं को अपने है आई फोन के डेटा से अपडेट कर सकते हैं मैं आज आपको वो बताने बहला हूं लिए मैं आपको बता देता हूं क्या करना होगा इन बात के लिए इसके बाद यह घ्रम के अंदर और यहां पर दिखेंगा शैट आटोमेटिकली को से आफ करना है उसके बाद जो डेट आपको सिलेक्ट करनी है वो यहां से आप 20 दिन या फिर 10 दिन आप आगे बढ़ा दीजिए मैं यहां से बढ़ा रहा हूं 22 यहां से exactly 20 दिन बाद उसके बाद मुझे वापस से यहां पर आना है और यहां पर मुझे अपडेट्स चेक करने है जैसा कि बढ़ाने से नहीं आथी तो आप 10 दिन एक महीना बढ़ा के देखिए एम वेरी शूर कि आप किसी ना किसी डेट पर आपका अपडेट जो है वो दिख जाएगा सो यहां पर मैं से जल्दी से अपडेट कर लेता हूं यहां पर पास कोड अपने फोन का डालता हूं और जल् थोड़ा जाधा टाइम लेगा वेट करना होगा आपको तो थोड़ा वेट कर लेगा सो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं अब यह जो है वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो गया है और यह प्रिपेरिंग फोर दी अपडेट दिखा रहा है अपडेट होने के बाद आपको ब जैसा कि आप लोग अभी देख सकते हैं मेरा आइफोन है जो 13.5.1 पर रन कर रहा है और मैंने यह अपडेट कर लिया बिना वाइफाई के अपने सिम के डेटा से सो आई होप आपकी वीडियो पसंद आई हो नए हो चैनल पर तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लेना और आ कुछ भी कोशिण आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूच सकते हैं आपके वीडियो पसंद आई हो पसंद आई हो तो लाइक कर देना वीडियो को थैंक्स फर वाचिंग मिलते हैं नेक्स वीडियो में